नमस्कार, जय भीम, जय जोहार। मेरा नाम है पूजा, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. JAHANGEERPURI में अतिक्रमण बताकर तोड़फोड़ के बाद से दिल्ली में BULDOZER KI RAJNITI किस तरह से तेज हो रही है ये दिख ही रहा है। बाकी अभी जो मामला सामने आया है श्रीनिवासपुरी का है, जहां एक मंदिर को लेकर विवाद सामने आया है, जहां एक मंदिर को तोड़ने के लिए डीडीए ने वहां पर नोटिस तक लगा दिया है। अब यहां पर राजनीति तेज हो गई है। जी हां, जहां एक तरफ आम आदमी पार्टी कहती है कि देखिए BJP किस तरह मंदिर तुड़वा रही है, वहीं BJP कहती है कि BJP मंदिर बनवाती है, तुड़वाती नहीं है। अब इसमें आम आदमी पार्टी की एमएलए ATISHI और मदन लाल को श्रीनिवासपुरी का यही NEELKANTH MANDIR मिला था भजन कीर्तन को, जहां डीडीए ने इसे तोड़ने का नोटिस दिया है। अब AAP नेता ATISHI का आरोप है कि ये अवैध वसूली करने के लिए की गई घटिया हरकत है, मगर आम आदमी पार्टी मंदिर पर BULDOZER नहीं चलने देगी। और ATISHI ने यह भी कहा कि उन्हें लोगों की शिकायतें आ रही हैं कि उन्हें धमकी दी जा रही है उगाही की, और ये बात कही जा रही है और उन्हें BULDOZER से धमकाया जा रहा है। AAP नेताओं के बाद अब BJP के नेता भी इस मंदिर में आ पहुंचे हैं और याद दिलाने लगे हैं कि BJP मंदिर बनवाती है, तुड़वाती नहीं है। और तो और उन लोगों ने ये दावा तक किया है कि इस मंदिर पर कोई कार्यवाही नहीं की जाएगी। जी हाँ, ऐसे में जब मंदिर के पुजारी से ही पूछा तो उसने कहा कि AAP पार्टी और BJP दोनों राजनीति ना करें, मंदिर जैसा है वैसे ही सुरक्षित रहने दें। अब इसमें बात ये आती है, दिल्ली में MCD चुनाव आने वाले हैं और MCD चुनाव को देखते हुए आम आदमी पार्टी दिल्ली नगर निगम और BJP नेताओं के खिलाफ अतिक्रमण के मुद्दे पर अभियान चला रही है और इसे वसूली गैंग बता रही है। वहीं BJP आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने को कह रही है। मंदिरों और धार्मिक स्थलों को लेकर राजनीति की जा रही है और दोनों पार्टी एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रही हैं। अब ऐसे में सवाल ये है कि जब JAHANGEERPURI में BJP की MCD के द्वारा अतिक्रमण बताकर BULDOZER चलाया गया तो सबसे पहली शुरुआत मस्जिद से की गई थी। वहीं साथ में मौजूद मंदिर भी अवैध निर्माण द्वारा बनाया गया था, मगर BULDOZER का रुख उस तरफ नहीं होता, या हो सकता है BULDOZER को मंदिर दिखा ही नहीं होगा, और दिख भी गया होगा तो हो सकता है BULDOZER को उस वक्त रतौंध आ गया होगा। खैर, अब बात ये आती है कि आम आदमी पार्टी JAHANGEERPURI के मस्जिद तोड़े जाने पर अपना मुंह तक नहीं खोलती है और जैसे ही श्रीनिवासपुरी के NEELKANTH MANDIR को ढहाने की बात आती है तो आम आदमी पार्टी की ATISHI खुला चैलेंज कर देती हैं कि चाहे जो हो जाए मंदिर नहीं टूटने देंगे। मगर एक बात समझ नहीं आई, केजरीवाल बाबा साहेब अंबेडकर को मानते हैं, वो ऐसा कहते हैं और उनकी तस्वीर भी आप पार्टी के हर ऑफिस में लगाई जाने का ऐलान भी किया गया है। मगर ऐसे में वो मंदिर की भी बात करते हैं। जो बाबा साहेब को मानेगा वो मंदिर की बात नहीं करेगा और जो मंदिरों को मानेगा वो बाबा साहेब की बात नहीं करेगा। तो क्या ये सब सिर्फ एक ढोंग और दिखावा किया जा रहा है सत्ता में बने रहने के लिए और आपके वोट मिलते रहने के लिए ये सब किया जा रहा है? ऐसे में ये फैसला मैं आपके हाथों में छोड़ती हूँ, आप खुद ही तय कीजिए कि ये राजनीति है या वाकई में जन कल्याण के लिए ये सब है या फिर वाकई में सब BULDOZER है। शुक्रिया।